Hey everyone, welcome back to the channel. तो पहले तो आप सब खा लो डार्क चॉकलेट, क्योंकि मेरे हाथ में मैंने डार्क चॉकलेट ली हुई है। और हम जा रहे हैं ज़रूरी काम से बाहर। बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ है पर हमें जाना पड़ेगा, कुछ कर नहीं सकते और आज ही जाना पड़ेगा, आज लास्ट <laughs> डेट है जो भी काम करने की है। तो हम जा रहे हैं मजबूरी में। और बाहर का वेदर देखो, बारिश ही बारिश। और यहाँ पे कोई भी छतरी लिए हुए आपको बहुत कम लोग दिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे डेली बारिशें चलती है कनाडा में, क्या रोज़ रोज़ छतरी। तो मैं यहाँ पे शॉल लेके आई हुई थी अपनी, तो मैंने शॉल ऐसे ही ढकी। और हम ऐसे ही करते हैं, कहीं भी बाहर निकलना होता है, बारिश है, शॉल है, जैकेट है, वही सिर पे डाल लेती हूँ मैं। तो यहाँ पे छतरी लिए हुए बंदे ही कम दिखेंगे आपको, क्योंकि अगर दो तीन दिन का वेदर होना ऐसा तो ठीक है, पर रोज़ का यही काम है तो कौन छतरी लेके परेशान होए। ये देखो मौसम ऐसा, और रास्ते में तो इतनी तेज़ बारिश थी कि हमें कुछ दिखाई ही नहीं दे रहा था, इतनी मुश्किल से गाड़ी चली थी। फिर जहाँ हमें जाना था हम पहुँच गए थे। और यहाँ पे अजय ने ना गलत जगह गाड़ी पार्क कर दी थी, गलत जगह मतलब इसके आगे करनी थी पर कहीं और पार्क कर दी, तो ऐसे चढ़ के आना पड़ा। और मैं अजय को समझा रही थी कि ये ना मिट्टी बहुत ज़्यादा गिल्ली है, इस पर ऐसे चढ़ के ना हम फिसल सकते हैं, मैंने कई लोग देखे हैं ऐसे फिसलते हुए। बस फिर काम हो गया था। पहले बारिश नहीं थी जब गए थे, जब वापिस आए काम करके तो बहुत तेज बारिश हुई, तो मैंने अजय को बोला अपनी जैकेट निकाल के दे दे। फिर हम आगे थे मॉल के साइड, और यहाँ मैं तेज तेज भाग रही हूँ क्योंकि बारिश हो रही है। फाइनली अंदर पहुंच गए हैं। मॉल में जाने के बाद मेरी खुशी नेक्स्ट लेवल होती है। फिर मुझे बाहर ये लिखा हुआ दिखा 75%, इतना डिस्काउंट तो मैंने आज तक पूरे कनाडा में कहीं नहीं देखा। चलो 60 तक देखा, 70 तक देखा, पर 75 दे रहे थे। तो फिर मेरे को ये स्वेटर सी पसंद आई थी एक ऑरेंज कलर में, पर ये मेरे को कुछ खास लगी नहीं। मैं क्या ये 75% के बाद में बताऊं आपको 40% की, मतलब चालीस डॉलर की दे रहे थे, सॉरी। फिर मेरे को पसंद आए थे ये शूज़ और बहुत ही ज़्यादा अच्छे लग रहे थे, पर इसमें साइज़ मेरा नहीं मिला। ये वाले शूज़ बहुत टाइट थे, पहले देख के लग रहा था कि मुझे आ जाएंगे पर नहीं आए। उसके बाद मेरे को इतना टाइम हो गया स्टील की कढ़ाई ढूंढते हुए, मुझे तो स्टील की कढ़ाई नहीं मिल रही। कनाडा में स्टील के बर्तन बहुत ज़्यादा मुश्किल से मिलते हैं और जहाँ मिलते हैं इतने महंगे। फिर मैं पहुँच गई थी H N M. H N M कैसे भूल सकती हूँ मैं, जहाँ मुझे एच एन एम दिखेगा मीनाक्षी वहाँ ज़रूर खड़ी मिलेगी। <laughs> मतलब मैं कहीं भी जाऊँगी अगर मुझे एच एन एम पता है यहाँ है तो मैं एक राउंड तो मार्केट ज़रूर से ज़रूर आती हूँ। फिर मैं थक गई थी, थक थुक के मैं आराम से बैठ गई थी। मैं क्या बस अब मेरे बस की बात नहीं है। फिर मैंने अजय को भी बिठा लिया था, ये नहीं थकता भाई, चलो चलो चलो। मैं क्या ना बैठ जा 5 मिनट आराम से, शांति ले जिंदगी में थोड़ी, क्या करेगा घूम घूम के। फिर उसके बाद आप देख लो अंग्रेज ने, इनकी एज कितनी ज़्यादा, मेरे को बहुत अच्छी चीज़ लगती है। ये ज़रूरी थोड़ी है कि आपकी एज 60-70 हो गई है तो आप अच्छे से तैयार ना हो, आप लिपस्टिक ना लगाओ, सब कुछ करो क्योंकि ज़िंदगी हमें दोबारा नहीं मिलने वाली। फिर ये छोटी सी गाड़ी, सब मेरे को बच्ची बच्ची कहते हैं कि बच्ची है बच्ची है, तो अब ये बच्ची इस गाड़ी में नहीं घुस रही, बताओ मेरे को कैसे घुसूँ, सर और फूट गया मेरा। और ऐसे ना देखने में ऐसा लग रहा था कि नहीं नहीं घुस जाऊंगी घुस जाऊंगी, पर नहीं घुसा गया भाई। छोटी सी गाड़ी आई है, अपना सिर और फुड़वा लिया मैंने बिना बात का सोच के, और ये अंकल हंस रहा होगा मेरे पे। बस फिर पहुंच गए थे टिम हॉर्टन्स। और ये जो शॉर्ट्स ले रखे हैं वीडियो की, अजय ने ले रखे हैं। अजय को बड़ा शौक है फोटोग्राफी का, तो ये छोटे छोटे शॉर्ट्स अजय ने लिए, मैंने कहा चलो ऐड कर देते हैं ना, तो बोलेगा मैंने जो वीडियो बनाई तूने वो ली नहीं। ये देख लो इसके शॉर्ट, छोटी सी कॉफ़ी जहाँ पे गया वहाँ का लिया, फिर बाहर आया, फिर फाइनली कॉफ़ी लेके आ गया था। इसके शॉर्ट की वजह से इतने लेट हो गए थे कॉफ़ी में। फिर जहाँ पे हम घूम रहे थे थोड़ा सा बाहर का देख लो, सबवे है, हार्वेस्ट है, काउज, काउज मेरे को बड़ा पसंद है आइसक्रीम यहाँ की। और आप ये देखो नज़ारा, हे भगवान इतनी सुंदर जगह थी ना, इतनी सुंदर। आप देखो इसके पीछे तो है पानी, समुद्र आपको दिखेगा नहीं, वाइट वाइट सा दिखेगा। और कितनी सुंदर जगह है, ये घर है। फिर हम पहुंच गए थे डोलरामा। मुझे लेना था बहुत ही बहुत ही, मतलब कैसे बोलूँ मैं, वाइट बोर्ड कहते हैं उसको, सॉरी। तो मेरे को लेना था वाइट बोर्ड, जो कि मैं इतने सालों से ऐसे सोचती थी ना कि मुझे वाइट बोर्ड लेना है। कभी मैं इंडिया थी तब से ही कि मुझे भी ना कुछ भी लिखते हैं और वो रब हो जाता है, तो मेरे को वाइट बोर्ड चाहिए। तो वो फाइनली मेरी इच्छा कनाडा में आके पूरी हुई है और मेरे पति देव ने मुझे वाइट बोर्ड दिलवा दिया। बस फिर बिलिंग वगैरह की वहाँ पे लाइन में खड़े हुए, आजकल डोलरामा में बहुत भीड़ लगने लगी। फिर बिलिंग वगैरह करा ली और इसके ऊपर एक डॉलर का तो टैक्स लग गया। मतलब आप सामान लो उस पर एक दो डॉलर टैक्स भरो, एक डॉलर बहुत बड़ी बात है, साठ रुपये आपने टैक्स में ही दे दिए छोटी सी चीज़ पे। उसके बाद ये है बाहर का वेदर, और आपको मैं फ्री में दोबारा से अंग्रेज ने दिखा देती हूँ। <laughs> फिर मैं इतनी खुश होके इसकी पैकिंग खोल रही थी ना, और खुल ही नहीं रही थी। मैं क्या चाबी दे, पेन दे, खुल नहीं रहा, खुल नहीं रहा। फिर उसके बाद मैंने सबसे पहले वाइट बोर्ड पे लिखा आई लव यू, क्योंकि भाई मेरी इतने सालों से इच्छा थी और फाइनली अजय ने मेरे को वो दिला दिया। तो मैं उसको आई लव यू बोल रही थी कि आई लव यू। <laughs> मैं ऐसी हूँ फनी टाइप से, अजय मेरी हरकतों की वजह से हंसता रहता है। ये कहते हैं तेरे जैसा यूनिक पीस ना इंडिया में मिल ही नहीं सकता, अजीब ही हरकतें रहती हैं तेरी। बस फिर वही था मेरी खुशी की लिखा और फिर इसको रब किया। फिर चल पड़े थे वापसी को घर। फिर भी बारिश नहीं रुकी थी और ये नहीं रुकेगी, रोज ही बारिश होती है। आपसे फिर मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय।